नमस्कार, आपके साथ मैं हूं Pooja Parmar. आप देख रहे हैं the fact India. Ashok Gehlot और Sachin Pilot के बीच पिछले साढ़े चार साल से खींचतान चल रही है। मुख्यमंत्री की कुर्सी को लेकर दोनों के बीच खूब सियासी युद्ध रहा। अब भी यही सवाल है कि क्या वाकई गहलोत और पायलट के बीच सब कुछ ठीक है या फिर दोनों के विवाद को सुलझाना आलाकमान के बस की बात नहीं है। जुलाई दो हज़ार बीस में Sachin Pilot ने Ashok Gehlot के खिलाफ बगावती तेवर दिखाए तो गहलोत ने पायलट को नाकारा, निकम्मा तक कह दिया था। कांग्रेस आलाकमान की दखल के बाद दोनों के बीच कथित सुलह हुई, लेकिन खींचतान बरकरार रही। पिछले चार सालों में गहलोत और पायलट ने एक दूसरे के खिलाफ कई बार तल्ख अंदाज में बयानबाजी भी की, लेकिन अमित मालवीय के ट्वीट के बाद दोनों साथ खड़े नजर आए। यहां एक ये भी सवाल है कि सच में दोनों साथ हैं या फिर आलाकमान को दिखाने के लिए ये सब किया जा रहा है। बात जो भी हो, लेकिन गहलोत पायलट के साथ तो खड़े हुए। आपको बता दें कि मिजोरम की राजधानी आइजोल पर बमबारी के मामले में Sachin Pilot के पिता पर लगे आरोपों पर सियासत काफी ज्यादा गर्माती रही है। B J P I T head Amit Malviya की ओर से किए गए दावे के बाद Sachin Pilot और Ashok Gehlot ने मालवीय का विरोध किया है। कुछ दिन पहले अमित मालवीय ने ट्वीट करके दावा किया था कि आइजोल पर हुई बमबारी में राजेश पायलट शामिल थे। मालवीय के दावे के बाद Sachin Pilot ने उनके बयान का विरोध किया। अगले दिन मुख्यमंत्री Ashok Gehlot ने भी पायलट का समर्थन करते हुए अमित मालवीय पर भारतीय सेना का अपमान करने का आरोप लगाया। पायलट और गहलोत पिछले चार साल से एक दूसरे के खिलाफ बयान देते रहे हैं। अब अमित मालवीय के दावे के बाद गहलोत और पायलट दोनों साथ नजर आए। गहलोत के ट्वीट को लेकर सियासी हलकों में कई मायने भी निकाले जा रहे हैं। गहलोत को कहा तो जादूगर भी जाता है, ऐसे में गहलोत कब कौन सी चाल चले किसी को नहीं पता। Ashok Gehlot के पायलट को समर्थन करने को भी उनकी राजनीति की एक चाल माना जा रहा है, क्योंकि चुप्पी साध कर पायलट ने तो आलाकमान के प्रति अपनी ईमानदारी पेश कर दी। अब पायलट को साथ लेकर चलने के अलावा मुख्यमंत्री Ashok Gehlot के पास दूसरा विकल्प नहीं है, क्योंकि आलाकमान पायलट के साथ खड़ा है। आपका इस पर विचार कमेंट करके जरूर बताएं। बने रहें the fact India के साथ। ताजा खबरों के लिए विजिट करें the fact India की वेबसाइट और डाउनलोड करें the fact India app.